Hello student, good morning. I hope you will be fine. Today we will start science chapter number 1, Food and its Sources, second part of class 6. देखो मैंने आपको स्टार्टिंग वाले चैप्टर में बताया था कि जो हमारा फूड है, sources of food, two sources of food like plants and animals, ठीक है। फिर मैंने आपको बताया था कि डेयरी प्रोडक्ट कौन-कौन से होते हैं, इन सब के बारे में बताया था। तो अब जो एक्सप्लेन करना है, आपको पढ़ाना है, वो है grouping of living organism on the basis of their food habits. कुछ एनिमल को कैटेगराइज किया गया है उनके फूड्स के हैबिट के अकॉर्डिंग, जैसे कि ऑटोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म जो है, auto, autotrophs living organism which make their own food are called autotrophs. जो ऑर्गेनिज्म अपना फूड खुद बना पाए, living organism का मतलब होता है, अ, जिंदा चीज़ें, plants animals. ऐसे बहुत सारे ऑर्गेनिज्म हैं जो अपना फूड खुद सिंथेसाइज कर पाते हैं। जो ऑर्गेनिज्म अपना फूड खुद सिंथेसाइज कर पाते हैं उसको बोलते हैं Autotrophs. और green, all green plants can make their own food by the process of photosynthesis. जितने भी ग्रीन plants होते हैं वो अपना जो फूड है वो कौन, कौन से प्रोसेस से बनाते हैं? फोटोसिंथेसिस। फोटो का मतलब होता है लाइट, सनलाइट। फोटो का मीनिंग क्या होता है? लाइट। लाइट का मतलब सनलाइट, और सिंथेसिस का मतलब प्रिपेयर, कि जो सनलाइट के प्रेजेंस में फूड को सिंथेसाइज किया जाता है उसको बोलते हैं photosynthesis. They can make their, they can make their food from carbon dioxide, water in the presence of sunlight and chlorophyll. देखो जो ग्रीन plants होता है वो फोटोसिंथेसिस कैसे करता है, उसका जो प्रोसेस होता है उसको फोटोसिंथेसिस करने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की रिक्वायरमेंट होती है, सी ओ टू, वाटर की रिक्वायरमेंट होती है, सनलाइट जो कि, अ, सन से आती है, और क्लोरोफिल जो है वो कहाँ पर प्रेजेंट होता है? ग्रीन पार्ट में, ग्रीन पिगमेंट होता है, जैसे कि लीव्स में, स्टेम में, कहीं के स्टेम में भी प्रेजेंट होता है। तो जो फोटोसिंथेसिस के जो, अ, कंडीशंस हैं वो फोर कंडीशंस है। कार्बन डाइऑक्साइड जो कि एटमॉस्फेयर से लेगा, वाटर जो है वो सॉइल से लेगा, सनलाइट जो है वो सन से लेगा, और जो क्लोरोफिल होता है वो प्रेजेंट होता है लीव्स में, ग्रीन पार्ट में। They can also call producer, इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं? प्रोड्यूसर भी बोलते हैं। प्रोड्यूसर कौन होते हैं? जो अपना फूड खुद सिंथेसाइज करते हैं, जिसको autotrophs is also known as producer, as they produce food from themselves and for others. देखो प्रोड्यूसर किसको बोलते हैं? जो अपना खाना खुद बना पाता है और दूसरों को भी, अ, उससे मिलता है, प्रोड्यूस होता है, उसको बोलते हैं प्रोड्यूसर। तो producer is also known as autotrophs.
देखो Heterotrophs किसको बोलते हैं? Living organism which depend, living organism which depend directly on autotrophs for their food directly और indirectly are called heterotrophs. Heterotrophs किसको बोलते हैं? वो वाले ऑर्गेनिज्म जो किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म के ऊपर, I mean autotrophs green plants के ऊपर डायरेक्टली डिपेंड है और इनडायरेक्टली डिपेंड होते हैं, उसको बोलते हैं Heterotrophs. Heterotrophs होते हैं जो अपना फूड खुद सिंथेसाइज नहीं कर पाते, जो किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म से अपना फूड लेते हैं। अब डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कैसे है, यहाँ पे लिखा है डायरेक्टली जितने भी ग्रीन plants ईटर हैं, like herbivores animal, horse, rabbit, elephant, cow, buffalo, वो सब क्या है, ग्रीन plants को ईट करते हैं, तो वो क्या है, डायरेक्टली डिपेंड है। लेकिन इनडायरेक्टली कौन है, जैसे कि टाइगर, लॉयन, ये सब क्या है, इनडायरेक्टली डिपेंड है। ठीक है, तो Heterotrophs किसको बोलते हैं, जो अपना फूड खुद सिंथेसाइज नहीं कर पाता, जो किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म से अपना फूड लेता है डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, उसको बोलते हैं heterotrophs. Heterotrophs they are also called consumer, consumer भी बोलते हैं इनको। एग्जाम्पल है animals, ह्यूमन बीइंग एक्सेट्रा। तो देखो प्रोड्यू Heterotrophs को हम दूसरा नाम क्या बोलते हैं, कंज्यूमर, क्योंकि वो किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म से, ग्रीन प्लांट से अपना फूड को कंज्यूम करता है, लेता है। तो autotrophs is also known as producer and heterotrophs is also known as consumer. On the basis, on the basis of their eating habits, herbivores can be divided into various categories. Sorry, heterotrophs can be divided into various categories. देखो इनकी ईटिंग हैबिट के ऊपर डिपेंड, डिवाइड किया गया, उनको कैटेगराइज किया गया है Heterotrophs animal को। तो वो कौन-कौन से होते हैं Heterotrophs animal? Heterotrophs animal वो होते हैं जो अपना फूड खुद सिंथेसाइज नहीं कर पाते, जो किसी ऑटोट्रॉफ या ग्रीन प्लांट से अपना फूड कंज्यूम करते हैं। तो देखो Herbivores animal, Herbivores animal किसको बोलते हैं? ईटिंग ओनली प्लांट, जो सिर्फ प्लांट को खाते हैं, हरी चीज़ को, हरे घास को खाते हैं, उसको बोलते हैं herbivores animal. For example deer, horse, rabbit and elephant are herbivores. ये सब के सब क्या है, Herbivores animal है, क्योंकि ये प्लांट ईटिंग एनिमल है। They have large and sharp cutting teeth in front to cut off grass and leaves from branches. देखो जो उनका फ्रंट जो टीथ होते हैं वो काफ़ी शार्प होते हैं, फ्लैट होते हैं, जिससे कि वो ग्रास को या लीव्स वगैरह को कटिंग करने में हेल्प करते हैं। अगर आपने देखा होगा काऊ को, बफेलो को, इन सब के ब्रॉड टीथ होते हैं और सामने के जो फ्लैट होते हैं और शार्प टीथ होते हैं, ठीक है, जिससे कि वो टीथ को या ग्रास को अच्छे से कट कर सके। Well developed flat teeth at back have sharp ridges on their surface for crushing and grinding. देखो जो उनके, जो फ्लैट जो टीथ होते हैं, फ्लैट भी होते हैं, तो जो पीछे वाले बैक साइड के जो टीथ होते हैं वो काफ़ी शार्प होते हैं, उनकी जो सरफेस है वो, वो काफ़ी शार्प होती है, जिससे कि वो क्या कर सके, फूड को क्रश कर सके, ग्राइंड कर सके। जैसे कि सामने वाले जो फ्रंट टीथ होते हैं उनसे तो उन्होंने कटिंग की, और फिर जो बैक साइड के जो टीथ होते हैं फिर उससे वो क्या करेंगे, क्रशिंग और ग्राइंडिंग करेंगे, जिससे कि वो स्मॉल पीसेस में ब्रेक डाउन कर सके उस ग्रास को। अब Carnivores animal देखिए, ईटिंग ओनली अदर एनिमल, जो किसी दूसरे एनिमल को खाते हैं उसको बोलते हैं carnivores animal. For example tiger, lion, eagle, owl, frog, snake and lizard are carnivores. देखो जो ये आपके एग्जाम्पल दिए हैं ये सब किसके एग्जाम्पल है, कार्निवोर्स एनिमल के, क्योंकि ये किसी दूसरे एनिमल को खाते हैं। Lion and tiger have long and sharp teeth and powerful jaw to grasp and tear their prey. देखो जो टाइगर और जो लॉयन होता है उसके जो टीथ होते हैं वो काफ़ी लॉन्ग होते हैं, शार्प टीथ होते हैं और उसके जो जॉज हैं वो भी काफ़ी पावरफुल होते हैं, जिससे कि वो अपने जो प्रे है, जो उसका, जो उसके लिए एक तरीके से मतलब जिसका वो फूड लेगा वो उसको क्या करता है, वो टीयर करता है। देखो जो लायन होता है उसका उसके जो टीथ होते हैं वो इस तरह के पॉइंटी टीथ होते हैं और शार्प होते हैं, जिससे कि वो इन पॉइंटी टीथ से वो क्या कर सके, अपने प्रे को टीयर कर सके। In addition they have sharp teeth toward the back of the mouth used to further rip and shred meat. Carnivores bird have sharp claws and strong curved beak to tear the food, to tear the flesh. देखो जो और फिर बोला है एडिशन, एडिशनल में कि जो इनके जो पीछे वाले दांत होते हैं जो बैक साइड में, वो भी काफ़ी शार्प होते हैं, जिससे कि वो मीट को अच्छे से चबा सके। और उसके बाद देखिए जो कार्निवोर जो बर्ड हैं उनके जो क्लॉज होते हैं, जो पंजे होते हैं वो काफ़ी शार्प होते हैं और उनकी जो बीक होती है, जो चोंच होती है वो थोड़ी कर्व होती है, इस तरीके से कर्व होती है और वो भी काफ़ी स्ट्रांग होती है, जिससे कि वो अपना जो फ्लैश है, जो मीट वगैरह उसको अच्छे से टीयर कर सके। अब देखिए snake have movable lower jaw to swallow their prey as a whole. देखो जो स्नेक होता है इसका जो नीचे का जो जबड़ा होता है, मूवेबल जॉ होता है। देखो जैसे कि हमारा फॉर एग्जांपल आप ह्यूमन बीइंग का देखें तो हमारा जो नीचे वाला जॉ है, जो नीचे वाला जबड़ा है वो मूवेबल है, मूव कर सकता है, लेकिन जो ऊपर वाला है वो स्टेशनरी है, वो मूव नहीं कर सकता। देखो तो स्नेक का जो लोअर जॉ है वो मूवेबल है, जिससे कि वो अपना पूरे प्रे को स्वेल कर सके। Frog have long sticky tongue to catch their prey. देखो जो फ्रॉग होता है, आप एक यहाँ पे देखिए पिक्चर में, तो जो फ्रॉग होता है उसकी जो टंग होती है वो काफ़ी क्या होती है, लॉन्ग होती है और स्टिकी होती है, चिपचिपाहट टाइप, जिससे कि वो अपने प्रे को कैच कर सके। तो देखो ये जो लॉयन है ये क्या है, कार्निवोर्स एनिमल, ये भी कार्निवोर्स है, ये सब क्या है, कार्निवोर्स एनिमल, ठीक है। अब Omnivores एनिमल किसको बोलते हैं? Omnivores animal eat both plants and animal, जो दोनों चीज़ को खा सकते हैं, plants के प्रोडक्ट को भी और एनिमल प्रोडक्ट को भी खा सकते हैं, उसको बोलते हैं Omnivores. जैसे कि ह्यूमंस, बियर, monkey are example of carnivores. देखो जैसे कि ह्यूमन बीइंग जो है वो दोनों चीज़ खा सकते हैं, ठीक है, और मंकी, बियर, ये सब किस चीज़ के एग्जाम्पल है? Omnivores animal. तो carnivores animal plant plant eating animal, sorry herbivores animal only plant eating animal, और carnivores only flesh eating animal, और omnivores both plants and animal eating animal. Scavengers mainly consume dead bodies of animals. Scavengers किसको बोलते हैं? जो किसी डेड एनिमल की बॉडी को खाते हैं, कंज्यूम करते हैं, उसको बोलते हैं scavengers. They help to keep the surrounding clean. और इस ये जो स्कैवेंजर्स होते हैं वो हमारे सराउंडिंग्स को भी क्लीन भी करते हैं, क्योंकि अगर कोई एनिमल जो है वो मर गया है, डेड बॉडीज़ है एनिमल की, तो उसको अगर स्कैवेंजर्स नहीं खाएँगे तो वहाँ पे फाउल स्मेल आएगी, बहुत सारे इंसेक्ट जो है वो आ जाएँगे, बहुत सारे वायरस वगैरह वो, तो उससे जो डिसीज़ है वो स्प्रेड होने शुरू हो जाएगी। तो इस तरीके से मतलब जो स्कैवेंजर्स हैं वो हमारे लिए यूज़फुल भी हैं। For example, some example are crows, jackals, hyen hyenas, vulture, ये सब किस चीज़ के एग्जाम्पल हैं? Scavengers के, जो हमारे जो डेड प्लांट और एनिमल को खाते हैं। अब देखिए पैरासाइट किसको बोलते हैं। Feed parasite feed on other living organism. Parasite किसको बोलते हैं? जो किसी दूसरे डेड, जो किसी दूसरे living organism की बॉडी के अंदर या ऊपर रह के अपना फूड लेते हैं, उसको बोलते हैं parasite. The bed the bed bug, leech, louse, fleas and mosquito and lice are the example of parasite. The tapeworm and roundworm are the uh, parasite that live inside the body. देखो ऐसे बहुत सारे पैरासाइट हैं जो एक्सटर्नल पैरासाइट है, जैसे लाइस है, बग है, ठीक है, और मॉस्किटो है, ये सब क्या है? एक्सटर्नल पैरासाइट। क्योंकि अगर ये हमारी बॉडी से क्या करते हैं, ब्लड को सक करते हैं, जैसे कि मॉस्किटो है, लाइस है, वो सब क्या करती है हमारी बॉडी से ब्लड को सक करते हैं, तो वो क्या है एक तरीके से हम कौन हुए उसके लिए होस्ट, और जो वो हमें काट रहा है तो वो क्या है पैरासाइट। तो अपना फूड ले रहा है एक living organism की बॉडी के ऊपर रह के। ऐसे बहुत सारे और पैरासाइट है जो इंटरनल पैरासाइट है, जैसे टेपवॉर्म, राउंड वॉर्म, ये सब हमारी बॉडी के अंदर से अपना फूड लेते हैं। तो पैरासाइट जो है, पैरासाइट किसको बोलते हैं? जो किसी दूसरे living organism की बॉडी के ऊपर या फिर अंदर रह के अपना फूड को ऑब्टेन करते हैं, उसको बोलते हैं पैरासाइट। ठीक है, अब देखिए Food chain, ये सब एग्जाम्पल दिए हुए हैं आपको, पैरासाइट एक्सटर्नल और internal parasite. Food chain, food chain क्या होती है? Food chain होती है ट्रांसफर ऑफ एनर्जी। एनर्जी कैसे ट्रांसफर होती है? Food chain is a series of living organism in a common common community arrange according to their according to their food relationship. A food chain show how nutrients transfer from one living organism to another and also show that show how energy moves from one living organism to another. देखो Food chain किसको बोलते हैं कि एनर्जी जो है वो ट्रांसफ़र कैसे होती है। जैसे कि एक प्लांट है, एक प्लांट ग्रो हुआ, उसने अपना फूड खुद सिंथेसाइज किया फोटोसिंथेसिस की हेल्प से, जैसे कि उसने कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर, सनलाइट और क्लोरोफिल इसके अंदर प्रेजेंट है, क्योंकि ग्रीन पिगमेंट जो है, ग्रीन कलर का जो ग्रास है वो किसकी वजह से है, क्लोरोफिल की वजह से। तो इसने एनर्जी किससे ली, सन से, तो इसने फूड सिंथेसिस कर लिया। अब इसको कौन खाएगा, ग्रास होपर, ठीक है। ग्रास होपर ने क्या किया, इसको खाया, तो इसकी जो एनर्जी है वो यहाँ पे ट्रांसफर होगी। अब ग्रास होपर को किसने खाया, फ्रॉग ने, तो फ्रॉग के अंदर एनर्जी जो है वो ट्रांसफर होगी। अब फ्रॉग को किसने खाया, स्नेक ने, और स्नेक को किसने खाया, ईगल ने। तो ये जो एनर्जी है वो एक लेवल से या एक वन सीरीज से नेक्स्ट सीरीज तक या फिर वन लेवल से नेक्स्ट लेवल तक जो एनर्जी ट्रांसफ़र हो रही है उसको बोलते हैं Food chain, ठीक है। All living, all food chain begin from green plant. जितनी भी Food chain होती है वो कहाँ से स्टार्ट होंगी, सिर्फ ग्रीन प्लांट से, क्योंकि प्रोड्यूसर से स्टार्ट होगी, प्रोड्यूसर से, ठीक है, जिसको बोलते हैं ऑटोट्रॉफ से। What does this means? It means that all animals depend, all animals are depend on green plants for food, either directly और इनडायरेक्टली। इससे क्या पता लगता है हमें, इससे ये, इसका मतलब ये है कि जितने भी प्रोड्यूसर हैं, ग्रीन प्लांट्स है, उसके ऊपर एनिमल जो है, हर एक जो एनिमल है वो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली डिपेंड है। जैसे कि अभी ग्रास होपर जो है वो डायरेक्टली डिपेंड है किसके ऊपर, ग्रास के ऊपर, लेकिन जो ईगल है, स्नेक है, फ्रॉग है, वो क्या है, है डायरेक्टली है, डिपेंड किस पर, ग्रास पर, लेकिन इनडायरेक्टली वे में, क्योंकि इसको कौन खाएगा, ग्रास होपर को। ग्रास होपर ने ग्रीन प्लांट्स को खाया, फिर ग्रास होपर को कौन खाएगा, फ्रॉग। तो ये क्या हुआ, ये तो डायरेक्टली डिपेंड हुआ ग्रास होपर, लेकिन जो फ्रॉग है वो इनडायरेक्टली डिपेंड है। Okay, I hope you will be understand. If anybody have any problem then you can tell me. That's all for today.